आपको बता दें कि 32 साल के बाद मेक्सिको में एक बाद फिर से विनाशकारी भुकम पाया है देवराद धर्थी सब दशमलब एक कीतरवता से कापी और 149 लोगों को निगल गए भुकम पितना जबरदस था कि अकेले मेक्सिको सिटी में 44 इमारतें जमीदोज हो गई इन बिल्डिंग के अलावा आपको बताएं कि इसके मर्बे के अंदर अभी भी कई लोग दबे हो सकते हैं इस तरह की आशन का जाहिर की जा रही है जिने निकालने की कोशिश भी की जा रही है हम आपको तबाही की तीन तस्वीरे दिखा रहे हैं आप देख सकते हैं कि कैसे बुकम के बाद इमारत ताश के पत्ते की तरह धै गई यह तस्वीरें आप देख रहे हैं किस तरह से कुछ चंग सेकिंडों में यह पूरी की पूरी तिमारत लाल रंग की यह बिल्डिंग ताश के पत्तों की तरह धै जाती है लोग सरकों पर किस तरह से पानी थर्रा उठा और नावे जो इसके उपर है पानी की उपर वो किस तरह से हिल रही है वो लेकीन मानिये इस तरह बिल्कुल भी नहीं लगेगा कि भुकम पा रहा है लेकिन यहाँ पर मौझूद लोग उनके डर का हैसास समझना बहुत जरूरी है कि वो भुकम क इस समय महसूस कर रहे हैं यह जो पानी हिल रहा है यह भुकम के जटकों से हिल रहा है हर तरह सिर्फ चीख पुकार ही सुनाई दे रही थी और यह तस्वीरे आग की आप लप्टों की देखिए बड़ी बड़ी लप्टें जो आकाश में जा रही है भुकम 7.1 की तिवता सा कई इमारतें जमिदोस हो गई कई इमारतों में आग लग गई और आग लगने के बाद जो भ्यावय तस्वीरे सामने आई वो आपके सामने इंडिया निउस रख रहा है और यह जो तस्वीरे आप देख रहे हैं होटल के अंदर की तस्वीरे देख रहे हैं होटल में भी कि आत्या से अप्रतफी का माहौल हो गया वो आप देख सकते हैं